हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History mhi 10 का Lesson-7 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे हड़प्पा की अर्थव्यवस्था और व्यवसाय के बारे में। हड़प्पा सभ्यता के अंदर में लोग अपने जीवन व्यापन के लिए, जीवन निर्वाह के लिए किस तरह से अर्थव्यवस्था पर निर्भर थे, अर्थव्यवस्था में क्या-क्या चीज़ें होती थी और कौन-कौन से व्यवसाय लोगों के पास मौजूद थे, किस तरह के व्यवसाय लोग किया करते थे अपने जीवन निर्वाह के लिए, जीवन व्यापन के लिए, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। दोस्तों, इस पूरे लेसन के अंदर में तीन क्वेश्चंस बनकर आते हैं और अलग-अलग तरीके से वो तीनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको तीनों में से तीनों को प्रिपेयर करना है, तीनों में से कोई एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन क्या होता है, तो पहला क्वेश्चन ये रहता है कि हड़प्पा की अर्थव्यवस्था और व्यवसाय को बताइए। हड़प्पा सभ्यता के अंदर में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था थी, ठीक है, लोग क्या-क्या करते थे उस अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था कैसे इंप्रूव हो रही थी, किस तरह से विदेशी व्यापार होता था, ठीक है, किस तरह से विदेशी व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, प्रमाण मिले हैं, उसके बारे में आ जाता है। दूसरा ये रहता है कि लोग किस तरह से अपने आप को व्यवसाय में लगाते थे, शहरों के अंदर में व्यवसाय की स्थिति किस प्रकार की थी, ग्रामीण जो नगर थे वहाँ पे किस प्रकार की स्थिति थी, नगरों के अंदर में किस प्रकार की स्थिति थी, व्यवसाय को लेकर क्या स्ट्रक्चर था, उसके बारे में यहाँ पे हमें जानने के लिए मिल जाता है पहले क्वेश्चन के अंदर में। जब हम पहला क्वेश्चन को स्टडी करते हैं तो पहले क्वेश्चन के अंदर में जो आंसर लिखते हैं उसमें सेकेंड और थर्ड क्वेश्चन के आंसर भी इंक्लूड हो जाते हैं। पूरा सेकंड और थर्ड क्वेश्चन जो मैं बताऊंगा वो भी इसके अंदर में आ जाता है, ठीक है। सेकंड जो हमारा क्वेश्चन बनता है वो रहता है कि निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था। निर्वाह आधारित मतलब क्या, एक तो हो गया कि पूरा इकोनॉमी और एक हो गया लोग जो अपना जीवन व्यापन कर रहे हैं। जैसे मान लो मैं टीचिंग करता हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा जीवन व्यापन का मूल सोर्स क्या है, तो टीचिंग है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये तो मेरा बस एक हॉबी है जिसके कारण से मैं आपको यूट्यूब पे आकर आपको पढ़ा रहा हूँ। ये मेरी मतलब मेन सोर्स, प्राइमरी सोर्स नहीं है इनकम का, प्राइमरी सोर्स नहीं है मेरे जीवन व्यापन का। प्राइमरी सोर्स क्या है कि मैं जहाँ पे ऑफिस में वर्क करता हूँ, एज ए अकाउंटेंट वर्क कर रहा हूँ, वो मेरा प्राइमरी सोर्स हुआ कि मैं एज ए अकाउंटेंट वर्क करके अपना घर जो भी है मैं चला रहा हूँ, अपना पेट पाल रहा हूँ, ठीक है, तो वो मेरा प्राइमरी सोर्स हुआ। तो सेम यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था किस तरह से लोग अपने जीवन व्यापन के लिए, अपने आप को पालने के लिए, अपने आप जीवन को निर्वाह करने के लिए किस तरह से उनकी अर्थव्यवस्था अवेलेबल थी, ठीक है, किस तरह से उपलब्ध थी उनकी अर्थव्यवस्था, किस तरह से वो कारगर थी, उसके बारे में यहाँ पे हमें बताना होता है, ठीक है। तीसरा जो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है वो गैर आधारित जो होता है, गैर निर्धारित या गैर आधारित अर्थव्यवस्था होती है, उसके बारे में। देखो, एक तो हो गया नॉर्मल अर्थव्यवस्था जिसके अंदर में जो चीजें हो रही हैं उसके साथ में हमने पार्टिसिपेट करके, ठीक है, वो हमने किया, जिसमें मतलब मूल सोर्स, जैसे मान के चलते हैं एक सर्कल है, इस सर्कल के अंदर में जो 70% है ना वो एक चीज से आता है। मान लो कोई भी चीज कृषि से आता है 70%, तो मूल अर्थव्यवस्था हमारी क्या हुई, कृषि हुई। तो बाकी जो 30% बना वो किसी और चीज का आएगा, किसी और चीज का उसमें पार्टिसिपेशन है, तो वो 30% क्या है, तो गैर आधारित अर्थव्यवस्था उसके अंदर में आ जाता है हमारा, और उसके जरिए किस तरह से लोग अपना जीवन निर्वाह करते हैं वो यहाँ पे हमें बताना होता है। तो क्वेश्चन यहाँ पे तीन बनता है। पहला क्वेश्चन तो ये रह जाता है कि हड़प्पा की अर्थव्यवस्था और व्यवसाय को बताइए। दूसरा ये रह जाता है कि लोग किस तरह से निर्वाह करते थे, निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था क्या होता है। तीसरा क्वेश्चन ये बनता है कि गैर निर्धारित अर्थव्यवस्था किस प्रकार का होता है। तो हमें तीनों क्वेश्चंस को डिटेल में पढ़ना है। पहला क्वेश्चन जब आता है आपका कि हड़प्पा सभ्यता की अर्थव्यवस्था को बताइए और व्यवसाय को बताइए, तब वहाँ पे आपको पहला, दूसरा और तीसरा तीनों क्वेश्चंस के आंसर को यहाँ पे इंक्लूड करना होता है। देखो, और सारे जो ये पीडीएफ आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पे ना, सारे पॉइंट्स में लिखे हुए हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स में लिखे हुए हैं, आप इसको ईजिली समझ पाओगे, ठीक है। इसके लिए छोटे-छोटे पॉइंट्स लिखे गए हैं और आप इसको बड़ा करके अच्छे से लिख सकते हो, अच्छे खासे 500 वर्ड में अच्छे से लिख सकते हो। अगर इसको पीडीएफ चाहिए आपको, इसका पूरे इसका पीडीएफ चाहिए तो डायरेक्टली आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को सर्च शेयर कीजिए, ठीक है, मतलब सर्च कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप पर जाइए, वहाँ पर टेलीग्राम में जाइए, The E Nub लिखिए, आपको दिख जाएगा। वहाँ से आप हमारे चैनल को फॉलो कीजिए टेलीग्राम पे और आपको वहाँ पे पीडीएफ भी मिल जाएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं डिटेल में हमारे आज के लेसन्स को। पर एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी स्टूडेंट से, रिक्वेस्ट ये है कि हमारे चैनल को जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से आपके लिए पढ़ा पाएँ और मेहनत ज़्यादा कर पाएँ आपके लिए। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं जिससे उन्हें भी इसका बेनिफिट मिले। एक और रिक्वेस्ट रहेगा कि अपनी नोटबुक साथ में लेकर बैठें, जिससे आप उसको नोट डाउन कर सकें और ईजिली इंटरलिंक कर सकें अपने बुक से, क्योंकि सारे पॉइंट्स आपके बुक से ही लिए गए हैं। चलिए अपना लेसन आज का स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जब हम सबसे पहले हड़प्पा की बात करते हैं तो हड़प्पा है क्या भाई, तो आपको पता होगा, आपने बचपन से पता नहीं कितनी बार पढ़ा होगा, ठीक है, 8वीं क्लास से ही हमारे सिलेबस के अंदर में हड़प्पा आ जाता है, ठीक है। तो हमें उसके बारे में डिटेल में जानने की जरूरत है नहीं ज़्यादा। हड़प्पा की जो व्यवसाय की विविधता हम देखते हैं कि अलग-अलग तरह के वहाँ पे व्यवसाय हमें देखने के लिए मिलते हैं, और यही नगरी और गैर नगरी जो सभ्यता होते हैं, मतलब पूरा जो कल्चर है ना, उसके अंदर में अलग करता है, उनको डिफरेंस पैदा करता है कि किस तरह से व्यवसाय थे हड़प्पा के अंदर में। नगर के अंदर में अलग-अलग तरह के ऑक्यूपेशन व्यवसाय देखने के लिए मिल जाता है, पेशे देखने के लिए मिल जाते हैं, पर जो गैर नगर थे, जो ग्रामीण व्यवस्था था, उसके अंदर में इस तरह से व्यवस्था उपलब्ध नहीं होती थी। आज आप दिल्ली में रह रहे हो तो दिल्ली के अंदर में क्या है कि अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग उसका हुनर है, अलग-अलग पेशा है, कोई डॉक्टर है, कोई टीचर है, कोई विद्यार्थी है, कोई मतलब अलग-अलग सब व्यक्ति का अपना अपना पेशा है। पर गांव के अंदर में जाओगे ना तो इस तरह से चीज़ें देखने के लिए मिल, नहीं मिलती है। एक गांव में गए तो वहाँ पे सब किसान है तो सभी किसान ही है, डॉक्टर है तो सभी डॉक्टर है, ऐसा तो नहीं होता, बट नॉर्मल एक मान के चल सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा विविधता नहीं देखने के लिए मिलती है आज के समय में, पर फिर भी धीरे धीरे चेंजेस तो हो रही है, पर आज के समय में उतनी ज़्यादा विविधता हमें देखने के लिए नहीं मिलती है ग्रामीण शहरों के अंदर में। तो यहाँ पे भी सेम चीज़ें बताई गई कि व्यवसाय के अंदर में विविधता तो मिली, पर नगरों के अंदर में गैर नगरीय परिस्थिति के अंदर में ये नहीं मिली, इसके कारण से ये दोनों को अलग करती है। नगरीय केंद्रों के अंदर में निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था थी। जो नगर होते थे ना उसके अंदर में अर्थव्यवस्था इस तरह से होती थी कि लोग अपना जीवन व्यापन कर सके। अर्थव्यवस्था का मेन मोटिव होता था कि जीवन व्यापन करना। जैसे मैं दिल्ली में रहा हूँ, दिल्ली के अंदर में कोई भी व्यक्ति आता है, चाहे पढ़ा लिखा हो चाहे अनपढ़ हो, वो इतनी ज़्यादा रोजगार है या जितनी ज़्यादा माहौल इस तरह का है कि वो अपना जीवन निर्वाह ईजिली कर सकता है। तो निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था हम इसको कह सकते हैं। कृषि आधारित अर्थव्यवस्था क्या होता है, जहां पर मेन प्राइमरी जो वर्क होता है वो कृषि के ऊपर डिपेंड होता है, उसको हम कृषि आधारित अर्थव्यवस्था बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हड़प्पा के अंदर में क्या देखेगी, कृषि आधारित अर्थव्यवस्था देखेगी। नगरीय बसावट जो होती थी ना वो बड़ी घनी आबादी वाली देखी जाती थी। नगरों के अंदर में जो बसावट बहुत ज्यादा आबादी के अंदर में देखी जाती थी। कृषि नगरीय जनसंख्या का प्रमुख आधार होता था। जो जनसंख्या का प्रमुख जो मेन सोर्स है वो कृषि के ऊपर में डिपेंड रहती थी। तो नगरीय कृषि नगरीय जो जनसंख्या आती थी प्रमुख आधार के तौर पर माना गया। कृषि के जो साक्ष्य हैं वनस्पति अवशेष मिले हैं, जहाँ पे जले हुए बीज वीज मिले हैं, तो इससे पता चलता है कि वहाँ पे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में कृषि भी की जाती थी। अब देखो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में हम यहाँ पे कह रहे हैं कि जले हुए बीज मिला, ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो हड़प्पा सभ्यता को जब भी हम स्टडी करते हैं तो दो तरह के प्रमाण होते हैं, दो चीज़ें होती है। कभी भी हम हिस्ट्री का कोई भी चीज़ स्टडी कर रहे हैं ना, जैसे ताजमहल किसने बनवाया, अगर हम इसके बारे में पढ़ते हैं, लाल किला किसने बनवाया, इसके बारे में हम जानते हैं, इसके बारे में हम अगर जानकारी के स्रोत इकट्ठा करें तो कभी भी इतिहास के अंदर में किसी भी चीज़ को हम जब जानने की कोशिश करते हैं तो दो प्रमाण पत्र होते हैं। पहला होता है पुरातात्विक साक्ष्य, जिसमें पुरातात्विक आधार पर कोई भी भौतिक अवशेष मिला, ठीक है, जहाँ पे कोई इमारत मिला, कोई टुकड़ा मिला, कोई मृत भांड मिला, तो उसको हम पुरातात्विक साक्ष्य के तौर पर इंक्लूड करके लेके चलते हैं और उसको समझते हैं। दूसरा होता है क्या, साहित्यिक साक्ष्य। साहित्यिक स्रोत के अंदर में क्या होता है कि जहां पर कोई रिटर्न में कोई चीज मिला, कोई यात्रा वृत्तांत मिला, कोई बायोग्राफी मिली, कोई बिल बुक मिला, कुछ भी मिला, अभिलेख मिले, तो उसको हम साहित्यिक स्रोत के अंदर में लेके चलते हैं। पर हड़प्पा सभ्यता के अंदर में साहित्यिक स्रोत नहीं है, सिर्फ पुरातात्विक स्रोत ही मिलते हैं। इसके कारण से हम इन चीजों को भी स्रोत के तौर पर इंक्लूड करते हैं। तो कृषि के साक्ष्य में हड़प्पा में कैसे मिलते हैं? तो वनस्पति अवशेष से जो छोटे मोटे टुकड़े बचे हुए थे वनस्पतियों के, उससे हमें पता चले जले हुए बीज मिले, उससे पता चले कि हाँ हड़प्पा सभ्यता के अंदर में कृषि व्यवस्था रही होगी। गैर कृषि जो व्यवसाय था वो नगरों में विस्तार कर रहा था धीरे धीरे। जो कृषि आधारित व्यवस्था थी ज़्यादातर गाँवों के अंदर में देखने के लिए मिला, नगरों के अंदर में भी स्टार्टिंग में तो था, पर धीरे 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 जो गैर कृषि व्यवसाय था वो विकसित हो रहा था। गैर कृषि व्यवसाय के अंदर में क्या आता है, तो जो भी गैर कृषि व्यवसाय के अंदर में मान लो कोई बंदा लोहार है, बढ़ई है, ठीक है, अलग अलग तरह के जो कार्य करते हैं ना, तो वो सारे गैर कृषि व्यवस्था के अंदर में आते हैं। गैर कृषि व्यवसाय के अंदर में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के नगरों के अंदरों के प्रमुख विशेषता मानी गई। जो गैर कृषि व्यवसाय था वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो थे नगर थे, तो वो उनके प्रमुख विशेषताओं के तौर पर माना गया कि इनके नगरों के अंदरों की प्रमुख विशेषता थी। ठीक है, समझ में आता है। अगर दोस्तों कोई पॉइंट आपको अगर लग रहा है कि ये समझ में नहीं आया तो आप वीडियो को बैक करके देखें, मैं ट्राई करूंगा कि आपको ईजिली समझा पाऊँ और ईजिली आपके दिमाग में बैठे भी वो पॉइंट्स, और ईजी पॉइंट्स इसलिए मैंने लिखा भी है। फिर भी अगर कोई समझ में ना आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। डायरेक्टली आप व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए कमेंट करना, मैं व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप मेरे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करके भी डायरेक्टली अपना डाउट मुझसे सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे दूसरा पॉइंट, यहाँ पे हम बात करते हैं निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था। निर्वाह मतलब क्या कि अपने जीवन व्यापन के लिए किस तरह से वो अर्थव्यवस्था पे डिपेंड थे, निर्भर थे, उसके बारे में हम बात करते हैं। हड़प्पा में निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था के साक्ष्य में मिलते हैं कि लोग उस पर डिपेंड होकर अपना जीवन व्यापन करते थे। खेती, पशुपालन, फल संग्रहण और शिकार आदि के हमें प्रमाण देखने के लिए मिलते हैं। शीत और ग्रीष्म ऋतु में खेती की जाती थी, इसके भी हमें प्रमाण मिलते हैं। विभिन्न प्रकार के फसलों की पैदावार की जाती थी, गेहूं, जौ, मटर आदि चना को उगाया जाता था। उत्खनन में अनाजों के बीज मिले। उत्खनन मतलब क्या, जब खुदाई हुई तो उसके अंदर में हमें अनाजों के बीज मिले, जिससे हमें पता चलता है कि वहां पे खेती के प्रमाण रहे होंगे, खेती की जाती होगी। कपड़ों और अन्य कार्यों के लिए कपास और पटसन की खेती की जाती थी, ये भी माना गया। ठीक है, कपड़े उपड़े को उगाने के लिए पटसन वटसन की खेती की जाती थी, कपास की खेती की जाती थी, जिससे वो कपड़े बनाकर पहन सके। हड़प्पा में पशुपालन के भी साक्ष्य हमें देखने के लिए मिलते हैं। और स्टार्टिंग में जो जानवर पाले गए थे वो गाय, भैंस, बकरी आदि को पाले गए थे। और सांड, भेड़, कुत्ता की मूर्तियां भी मिली हैं, जिससे हमें ये भी पता चलता है उनको इन जानवरों के बारे में भी पता होगा, उन जानवरों को उन्होंने भी पालतू बनाया होगा। तो सांड, भेड़ और कुत्ते की मूर्तियां भी हमें वहाँ पे मिलती हैं, देखने के लिए मिलती हैं। मूर्तियाँ मतलब ये नहीं कि स्टैचू पूरा बना रखा है, जैसे कहीं पे दीवारों पे कहीं पे कुत्ते का चित्र बना रखा है, सिक्के पे बना रखा है, भेड़ बकरी, ऐसा कुछ इस तरह से चीज़ें रहती थी, तो उसका हमें प्रमाण मिलते हैं, जिसके आधार पर हम कहते हैं उनको उनके बारे में भी जानकारी होगा, ये उसको भी पशु पा, पालतू उन्होंने बनाया होगा। ठीक है, लोगों द्वारा परिवहन के साधनों का प्रयोग किया जाता था, मतलब पहिए का उपयोग किया जाना। ठीक है, परिवहन का भी वहाँ पे प्रचलन स्टार्ट हो चुका था, ये भी हम मान के चलते हैं। टेराकोटा में गाड़ियों के और पहियों के साक्ष्य देखने के लिए मिलते हैं, गोल गोल पहियों के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, तो इससे हमें पता चलता है कि वो पहियों के परिवहन का उपयोग वो स्टार्ट कर चुके होंगे। खेती के लिए हल का प्रयोग स्टार्ट हो चुका था। हल के अंदर में लोहे के फाल का उपयोग धीरे धीरे स्टार्ट किया जा रहा था। ठीक है, लोगों द्वारा पशुओं और मांसों का उपभोग किया जाता था, पशुओं को खाया जाता था, संग्रहण के साथ साथ में पशुओं का भी मांसों का उपभोग किया जाता था। मछलियों के मछलियों को आहार के रूप में उपभोग किया जाता था। भोजन के अंदर में विविधता विविधता थी, अलग अलग तरह के भोजनों का उपभोग किया जाता था। खदानों के अंदर में जो मा दूध मांस आदि का उपयोग किया जाता था, मतलब जो खाने होते थे उनके अंदर में दूध का भी उपयोग होता था। ठीक है, मांसों का उपयोग और फल फूल का तो उपयोग कर ही रहे थे स्टार्टिंग से ही वहाँ पर की जाती थी। हड़प्पा के अंदर में दोहरी फसल की परंपरा देखने के लिए मिलती है, जो उससे दो ऋतुआं होती थी, दो अलग अलग सीजन्स होते थे फसल उगाने के, तो अलग अलग फसलों को उगाया जाता था। इसका एक बेनिफिट ये भी रहता था कि खेत की जो उर्वरकता शक्ति है वो बनी रहती थी, एक तरह की फसल उगाने से खेत की खेत की उर्वरकता शक्ति गिर जाती थी। और फसल को दोहरी फसल के साथ साथ में ये भी देखा गया कि कुछ समय के लिए परती छोड़ा जाता था खेत को, परती मतलब क्या, खाली छोड़ देना, ठीक है, जिससे खेत की उर्वरकता शक्ति एनर्जी वापस से आ सके और वापस से अच्छी फसल उसके अंदर में उगा सके। फसल कटाई के लिए फलक और हंसिए का उपयोग किया जाता था। फलक क्या होता था, एक धारदार हथियार होता था जिसके ऊपर एकदम किनारे पे एकदम बहुत तेज धार होता था और उसको पकड़ सकते थे। स्टार्टिंग में तो पत्थर के बनाए जाते थे फलक, ठीक है, बाद में धीरे धीरे वो उसको हंसिए के तौर पे यूज़ किया जाने लगा, आगे चल के परिवर्तन होता रहा, हंसिए का फसल कटाई के लिए उपयोग किया जाता था। खेतों में सिंचाई के प्रमाण मिलते हैं। सिंचाई के लिए नाली का उपयोग, नहरों और चैनलों का उपयोग और कुएं से सिंचाई का प्रमाण हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, नाली वाली का उपयोग किया जाता था खेत के अंदर में सिंचाई के लिए। गैर निर्धारित अर्थव्यवस्था की हम बात करते हैं। देखो, निर्धारित अर्थव्यवस्था के अंदर में क्या हुआ कि जो प्राइमरी उपभोग है, मतलब प्राइमरी जो व्यवसाय है एक, एक अर्थव्यवस्था के अंदर में, हमने मान के चलते कृषि का है, तो हमने कृषि को बताया कि किस तरह से जीवन निर्वाह के लिए कृषि पर लोग निर्भर थे। अब धीरे धीरे उसके अंदर मैंने बताया कि गैर निर्धारित अर्थव्यवस्था की ओर लोग बढ़ रहे थे, कृषि जैसे व्यवसाय को छोड़कर दूसरे व्यवसाय को अपना रहे थे। तो दूसरा व्यवसाय क्या था, तो शिल्प उत्पादन जैसे व्यवसाय जो होते हैं वो दूसरे व्यवसाय के तौर पर, ऑप्शनल व्यवसाय के तौर पर माने गए। तो गैर निर्धारित अर्थव्यवस्था क्या था, तो नगरों में कृषि के लिए क्षेत्र जो थे सीमित थे। अब एक सीमित क्षेत्र के अंदर में ही कृषि हो सकता है। दिल्ली दिल्ली के अंदर में मैं रहता हूँ, तो जिस जगह पे मैं रहता हूँ पहले स्टार्टिंग के अंदर में यहाँ पे भी खेती होती थी, पर अब धीरे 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 यहाँ पे प्लॉट करते चले गए, मकान बनता चला गया, तो यहाँ पे कृषि की जो चीज़ें वो सीमित होती चली गई, खत्म होता चला गया।
और दिल्ली के अंदर में गिने चुने जगहों पे आपको खेती होते हुए दिखेगा, तो सीमित क्षेत्र के अंदर में ही खेती की जाती है। गैर कृषि में लोग विभिन्न अर्थव्यवस्था में लगे हुए हैं, मतलब गैर कृषि के अंदर में ये नहीं है कि सब लोग कृषि कर रहे हैं, अलग अलग कामों में यहाँ पे लगा हुआ है, कोई डॉक्टर, इंजीनियर, ठीक है, कोई वकील, कोई कुछ, कोई कुछ, तो अलग अलग कार्यों में कई अलग अलग व्यवसायों में यहाँ पे लगे हुए हैं। व्यवस्था नहीं है यहाँ पे, व्यवसाय आएगा, ठीक है। मृतभांड बनाना, जैसे व्यवसाय में बता दूं क्या क्या है, तो मृतभांड बनाना, नालियों का निर्माण करना, ईंटों का निर्माण करना, राजमिस्त्री हो गए, मोहरों को गढ़ना, जो मोहर होते थे ना, जो स्टैंप होते थे उनको बनाना, ठीक है। तो इस तरह के अलग अलग कार्यों में लोग लगे होते थे हड़प्पा टाइम पे। व्यवसाय के अंदर में क्या थे, विविधता थी, एक तरह के डिफरेंसेस थे, अलग अलग तरह के व्यवसाय यहाँ पे उपलब्ध थे। वस्तु विनिमय जैसी प्रथा का आरंभ हो चुका था, जहाँ पे एक वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु दी जाती थी। इसको हम लास्ट में पढ़ने वाले हैं डिटेल के अंदर में वस्तु विनिमय को। शिल्प उत्पादन की मैं बात करूं तो शिल्प शिल्प उत्पादन की जो प्रक्रिया थी नगरीय केंद्रों की प्रमुख विशेषता के तौर पर जानी गई, ठीक है। मेरी तीजो मेरी जियो करके तोसी करके एक पुरातात्विक विशेषज्ञ आती है, मतलब आपके इतिहासकार हैं मान के चलते हैं हम यहाँ पे। तो शिल्प उत्पादन के लिए अनेक पुरातात्विक सूचकांकों के नाम बताते हैं, किस तरह से शिल्प उत्पादन के लिए अलग अलग तरह के सूचकांक उन्होंने बताए। तो वहाँ पे कहते हैं कि जो सुविधाएं के लिए उत्पादन का, वो सुविधाएं के लिए उत्पादन किया जाता था, औजार बनाए जाते थे कि जिससे इजी हो सके काम को करना, ठीक है, जिससे उन्हें सुविधा मिल सके। जैसे शिल्प उत्पादन किया कि किस लिए जाता था, तो सुविधाओं के लिए, अलग अलग तरह से ईजी करने के लिए औजारों का निर्माण सुविधा उत्पादन के लिए किया जाता था। टूटे हुए औजार के हमें प्रमाण मिलते हैं, अर्धनिर्मित उत्पाद के मतलब आधा बना हुआ चीज़ों के प्रमाण मिले हैं, कच्चे माल जैसे पत्थरों के ढेर मिले हैं, पुनः चक्र के लिए रखी गई सामग्री दोबारा से बनाए एक मतलब रिसाइकल के लिए अलग अलग तरह की सामग्रियां भी हमें देखने के लिए मिलती है। किसी एक प्रकार के सूचकांक को बार बार मिलना शिल्प उत्पादन को दर्शाता है, मतलब एक तरह का पत्थर मिला एक जगह पे, दूसरा भी वहीं मिला, तीसरा भी मिला, तो बार बार एक जैसी चीजें मिलती हैं, तो ये दिखाता है कि शिल्प उत्पादन कितना जोर पे रहा होगा, किस तरह से शिल्प उत्पादन रहा होता होगा। एक बार मिला तो हम मान के चलते बाय मिस्टेक कहीं से आ गया होगा, पर एक ही जैसी चीज़ बार बार मिलना, हर जगह मिलना, तो कहते हैं ये चीज़ तो बनती होगी यहीं पे आसपास में, ठीक है। हड़प्पा के लोगों द्वारा अनेक प्रकार के शिल्प कार्य किए जाते थे। किस तरह के कार्य किए जाते थे? मृतभांड और टेराकोटा के उत्पादन, धातु क्रम का बनाना, ठीक है, मनकों का बनाना, पत्थर का काम करना, औजारों और बांटों का तकनीकों का प्रयोग, सबसे अच्छी सबसे अच्छी फलक और लंबे फलक का निर्माण करना, चमकदार होते थे, ठीक है, चमकदार फलकों का निर्माण करना। तो इस तरह से अलग अलग तरह के काम किए जाते थे हड़प्पा के लोगों के द्वारा शिल्प कार्य के अंदर में। अधिकांश जो माल होता था वो हड़प्पा आवासियों के क्षेत्र के बाहर मिलता था। जो हड़प्पा लोग रहते थे जहाँ पे, उसके बाहर में, आवासीय क्षेत्र के बाहर में ज़्यादातर माल, कच्चा माल मिलता था। हड़प्पा लोग राजस्थान के खेतड़ी और बलूचिस्तान से आदि से तांबा प्राप्त करते थे, उसके द्वारा वो अपने अलग अलग तरह के औजारों का निर्माण करते थे। सीपी कारीगरी का जो स्रोत है वो तटवर्ती क्षेत्रों के अंदर में देखने के लिए मिलता है। जो तटवर्ती इलाका था वहाँ पे सीपी सीपी होता वो वो वहाँ पे मौजूद होते थे, वहाँ से वो उनको मिलता था।
मोहनजोदड़ो जैसे अनेक बसावटों में मिट्टी के बर्तन का उत्पादन का प्रमाण मिलता है। अलग अलग तरह के मिट्टी के बर्तन वहां पे देखने के लिए मिल जाते हैं। हड़प्पा काल में शिल्प कला के तीन पैटर्न देखे गए, तीन तरह के अलग अलग तरह के पैटर्न देखे गए जो हड़प्पा काल के अंदर में मौजूद थे। किस तरह के पैटर्न थे? तो प्रथम पैटर्न के अंदर में चौहुंदड़ो और लोथल आते, जहां पे अलग तरह के देखे गए, मतलब तीन अलग अलग जगह से उठाए गए कि क्या पैटर्न है, तीन अलग अलग तरह के पैटर्न वहां पे देखने के लिए मिले गए। तो पहले पैटर्न में चौहुंदड़ो और लोथल आ जाता है, जिसके अंदर मध्य आकार की बसावटों का शिल्प कार्य किया जाता था। तो जो मिडल मिडल साइज होता है ना, बीच वाला साइज होता है, मध्य आकार की बसावट जो होती थी उनके लिए शिल्प कार्य किया जाता था। द्वितीय पैटर्न के अंदर में देखा गया कि सीपी के लिए नागेश्वर और लाजवर्द और सोतुघई जैसी चीज़ें जो होती हैं वो वहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है। अब देखो सीपी के लिए नागेश्वर, मतलब जो सीपी के लिए जो सबसे फेमस जगह क्या थी, नागेश्वर को माना गया, ठीक है। लाजवर्द क्या होता है? तो लाजवर्द क्या होता है, एक अंग्रेजी भाषा का मतलब शब्द है लाजवर्द, ठीक है। जो एक मूल्यवान नीले रंग का पत्थर होता है जो प्राचीन काल में अपनी सुंदरता और नीले रंग के लिए पसंद किया जाता था, उसको हम हिंदी में लाजवर्द बोलते हैं। नीले कलर का पत्थर होता था, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा चमकीला होता था, बहुत ज़्यादा सुंदर होता था, उसके लिए लोग उसको यूज़ करते थे, पत्थर के तौर पर भी यूज़ करते थे। आज के समय में देखोगे ना, जो बाबा सब बैठे होते हैं अंगूठी में लाल हरा नीला पीला पत्थर पहना रहे होते हैं, तो वो उसी तरह का पत्थर होता था जिसको हम लाजवर्द बोलते थे। सोंगुतई क्या होता है? तो एक तरह से उत्तरी अफगानिस्तान के अंदर में जो लेप्सी खद खाने होती थी ना, उसके आसपास की नदी में स्थित जो सिंधु नदी थी, एक सभ्यता था, व्यापारिक कॉलोनी थी, उसको सोंगुतई बोला गया, ठीक है। तो ये लाजवर्द क्या हो गया, पत्थर हो गया। सीपी क्या हो गया, एक तरह का पत्थर मान के चलते हैं। नागेश्वर एक जगह हो गई, ठीक है, और सोंगुतई भी एक जगह हो गई। तो इस तरीके से यहाँ पे बताया गया कि किस तरह से द्वितीय पैटर्न के अंदर में हमें ये चीज़ें देखने के लिए मिली है। तीसरे पैटर्न की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे बड़े नगरों के अंदर में शिल्प कार्य आते हैं। तो जो बड़े बड़े नगर थे वहाँ पे शिल्प कार्य किए जाते थे। पहले नगर, पहले पैटर्न के अंदर में दिखाया गया कि मध्य जो आवास थे, बीच वाला मिडल वाला हिस्सा था आवास का, जहाँ पे लोग रहते थे, वहाँ उनके लिए शिल्प कार्य करना। दूसरे में बताया गया पैटर्न के अंदर में किस तरह से अलग अलग जगह को इंपॉर्टेंस दी गई, जैसे नागेश्वर सीपी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस था, ठीक है। तो इस तरह से वहाँ पर बताया गया। तीसरे वाले में बताया गया जो बड़े नगर थे वहाँ पर हमें शिल्प कार्य देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें शिल्प विविधता मिलती है, अलग अलग तरह के डिफरेंट शिल्प कार्य के अंदर में देखने के लिए मिल जाती है। शिल्प गतिविधियों को मुख्य रूप से निचले शहर और दक्षिणी पूर्वी भाग के अंदर में केंद्रित देखा गया, ठीक है। शिल्प उत्पादन में विभिन्न सामग्रियों का प्रयोग और कुशलता दिखाई जाती थी, ठीक है। अलग अलग तरह के चीज़ों का उपयोग किया जाता था। सेलखड़ी पाउडर और चमकीले मृत भांड का प्रयोग किया जाना, ये उनकी विशेषताओं को दिखाता है। विनिमय और नेटवर्क के बारे में हम पढ़ते हैं कि किस तरह से विनिमय किया जाता था, किस तरह से लोग एक दूसरे से अपना चीज़ों का एक्सचेंज करते थे, विनिमय करते थे। विनिमय होता क्या है, मतलब एक वस्तु के बदले में दूसरा वस्तु लेना, एक्सचेंज करना विनिमय कहलाता है। नेटवर्क मतलब क्या कि किस तरह से लोग एक जगह से दूसरे जगह एक दूसरे से जुड़े हुए थे और किस तरह से वो नेट विनिमय करते थे एक से दूसरे से, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों ये फालतू का आवाज़ आ रहा है तो इसको थोड़ा सा इग्नोर करना, ठीक है। ये आज के समय में लॉकडाउन के बाद से सभी के जो जवान थी ना मुंह पे, वो गायब हो चुके, खो चुके, सब गूंगे बन चुके, तो टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं। हम आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक पे वापस।
विनिमय और नेटवर्क। विनिमय और नेटवर्क की बात करें तो विनिमय मतलब क्या कि बिना पैसे के, बिना मुद्रे के लेन देन करना विनिमय कहलाता है। मेरे पास पेन है, मुझे कॉपी की जरूरत है, मैंने आपको अपना पेन दे दिया, आपने मुझे अपना कॉपी दे दिया, वो कहलाया विनिमय। ठीक है, चावल चाहिए मुझे, मेरे पास आटा है, मैंने आटा दिया, आपने चावल दिया, वो विनिमय कहलाया। नेटवर्क मतलब क्या कि मैं दिल्ली में रहता हूँ और बिहार में जाकर वहाँ पे कर रहा हूँ, विनिमय कर रहा हूँ, तो ये मेरा नेटवर्क है। यूपी में जाकर कर रहा हूँ नेटवर्क है, बंगाल में जाकर कर रहा हूँ नेटवर्क है, ये क्या है, नेटवर्क है। ठीक है, किस तरह से नेटवर्क था उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। कच्चे माल और निर्मित वस्तुओं का विनिमय सर्वाधिक निकट और विनिमय नगरों के सीमावर्ती गांवों के बीच होता था। कच्चे माल का हो गया, निर्मित वस्तु का हो गया, जो विनिमय किया जाता था ना, एक्सचेंज किया जाता था, ज्यादातर क्या किया जाता था, सीमावर्ती, मतलब जो सीमा के जो बॉर्डर एरिया होते थे ना उनके आसपास में या आसपास के नगरों के अंदर में ही उसका विनिमय किया जाता था। नगरों में निर्मित वस्तुओं का सेवाएं गांवों में उपलब्ध कराई जाती थी, जो नगर में बने हैं उनको गांवों तक पहुंचाया जाता था। ठीक है, विनय सीम, विनय, विनिमय जो होता था सीमा, सीम, समी, समीपवर्ती क्षेत्र, मतलब समीपवर्ती क्षेत्र के अलावा, पास के क्षेत्रों के अलावा दूरस्थ बसे हुए इलाकों में भी किया जाता था। दूर, दूर जो इलाके होते थे वहां पे भी उसका विनिमय किया जाता था। दूरस्थ क्षेत्रों में नगरों और शहरों में हड़प्पा शिल्प कार्य के लिए कच्चा माल आता था। हड़प्पा के लिए शिल्प कच्चा माल आता था, दूर दूर इलाकों से कच्चा माल लाया जाता था। हड़प्पा नगरों में तांबे की वस्तुएं बनाई जाती थी। तांबा राजस्थान के खेतड़ी क्षेत्र से आता था, सीपी नागेश्वर और बालाकोट से आते थे। हड़प्पा स्थल पर मेसोपोटामिया की कम वस्तुएं मिलती हैं। मोहरे और बाट विनिमय तंत्र की दो श्रेणियां थीं। ठीक है, हड़प्पा की मोहरे मेसोपोटामिया के समान थी, दोनों की मोहरे सेम मानी जाती थी। हड़प्पा की मोहरे पर भारतीय कुबड़ा बैल का रूप में देखने के लिए मिलता है। पृष्ठ भाग पर छेद था, इस तरह का होता था, और यहाँ पे छेद देखने के लिए मिलता है मुद्रा के अंदर में, मोहरों के अंदर में, जिसको धागा में पिरोया जाता था, धागों के अंदर में बांधकर मोती की माला जैसी बनाई जाती थी। ठीक है, साथ साथ में यहाँ पे देखोगे तो मोहरों के ऊपर में अंकित जो लिपि होती थी वो अभी तक उसको पढ़ा नहीं जा सका है। बाट और बिल्लोर, बाट बिल्लोर के बने होते थे। बिल्लोर क्या होता था, एक तरह का पत्थर मान लो, उसके बने होते थे और घनाकार आकार के होते थे, क्यूब के आकार के होते थे बाट। ठीक है, निम्न भर और अधिक, निम्न भार और अधिक भार, यहाँ पे भार होगा, भर नहीं है, ये भार है। ठीक है, निम्न भार और अधिक भार के अंदर में क्रम के अंदर में होता था, मतलब सबसे छोटा बाट, फिर उससे छोटा बाट, फिर उससे छोटा बाट, उससे छोटा बाट, उससे मतलब बड़ा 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 बड़ा, एक दो तीन चार ऐसा करके बड़ा बढ़ते क्रम के अंदर में बांटों का निर्माण किया जाता था और सारे क्यूब के आकार के होते थे। ठीक है, क्यूब के आकार के होते थे। इस तरह से ये पूरा लेसन था। और इसके अंदर में आंसर किस बेसिस पे लिखना है, अगर पहला वाला क्वेश्चन बनकर आता है कि हड़प्पा की अर्थव्यवस्था और व्यवसाय को बताइए, तो इस लेसन के अंदर में जो भी मैंने ऊपर से नीचे तक बताया वो आप उसको एज इट इज डिफाइन करते हुए चले जाओगे।
दूसरा क्वेश्चन बनकर आता है कि निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था को बताइए, तो ये पूरा पॉइंट को डिफाइन करोगे, हड़प्पा सभ्यता वाले ऊपर वाले पॉइंट को मिला जुला के बताओगे, जिससे आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। अगर आपका आता है कि निर्धारित जो गैर निर्धारित अर्थव्यवस्था थी वो बताइए, तो उसके अंदर में पूरा बताओगे और नीचे का जो विनिमय नेटवर्क किस प्रकार का था, ठीक है, ऊपर वाला जो आधारित अर्थव्यवस्था किस प्रकार का था, दोनों के अंदर में डिफरेंसेस क्या देखे गए उसको आप वहाँ पे डिफाइन करते हुए जाओगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी वीडियो एंड होती है, बट आप सभी स्टूडेंट्स एक बार रिक्वेस्ट रहेगा मेरा बहुत दिल से कि आप हमारे चैनल The E Nub को जरूर सब्सक्राइब करें। एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हो आप मोटिवेशन मिलता है कि और अच्छे से हम वीडियो बना पाएँ, आपके लिए और अच्छे से मेहनत कर पाएँ। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और रिक्वेस्ट एक ये रहेगा कि The E Nub के साथ में नव इन्फो पर भी सब्सक्राइब करें, जहां पर आपके कॉलेज रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको नव इन्फो पर आपको मिलता चला जाएगा। एंड फ्रेंड्स, जो भी आपको पीडीएफ चाहिए, कुछ भी चाहिए, तो आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। मुझे ट्विटर इंस्टाग्राम कहीं पे भी फॉलो कर सकते हो, विश्वजीत नभ के नाम से आपको आईडी मिल जाएगी मेरी, तो आप मुझे भी वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.